दोस्तो आज हम देखेंगे दुनिया के सबसे बड़े और रहसे में जंगल Amazon Rainforest में पाए जाने वाले सबसे खतरनाक जीव Green Anaconda विश्व का सबसे बड़ा सांप यानी Green Anaconda सिर्फ Amazon Rainforest में पाए जाता है Green Anaconda की अधिकतम लंबाई करीब 20 वीड तक होती है और इनका वजन करीब 200 किलोग्राम सोता है वैसे तो इसका जहर उतना खतरनाक नहीं होता लेकिन इसकी पकड़ इतनी मजबूत होती है कि ये अपने शिकार को जकड़ कर अधमरा कर देता है और उसको पूरा निगल जाता है ग्रीन एनकांडा छोटे जानवरों और पक्षियों के अलावा जैगवार जैसे विशाल जीव तक को खा जाता है कैंडी रू ये छोटी सी दिखने वाली पेरसाइटिक केट फिश भले ही आपको समानिय से दिख रही हो लेकिन ये आपको किसी बड़े जीव से ज़्यादा नुकसान पहुचा सकती है ये मचली इनसान पर हमला करने की बज़ाए नदी में टॉलेट करने वाले लोगों के गुपताओंगों में घुच जाती है फिर ये मचली यूरिनरी ट्रेक्ट के रास्ते शरीर के अंदर तक पहुच जाती है जिससे शरीर में बहुत तेज दर्द होता है जी हाँ दोस्तों हाल ही में कुछ ऐसे मामले सामने आये हैं जिसमें इस मचली को आपरेशन करके पेट से निकाला गया है अगर इनको समय रहते ना निकाला जाए तो इनसान की दर्द से तडब कर मौत भी हो सकती है जाइंट ओर्टर एमेजॉन के जंगल में पाए जाने वाले जाइंट ओर्टर दूसरे ओर्टर स्पीशीज के मुकाबले काफी बड़े होते हैं और इनकी लंबाई करीब 6 फीट तक होती है ये जानवर जुंड में रहना पसंद करते हैं और अकसर नदियों और ज़रनों के पास पाए जाते हैं अगर इनके खानपान की बात करें तो ये केकड़े और मचलियां खाते हैं और ये समाने से दिखने वाले जीव एमेजॉन के सबसे खतरनाक जीव ब्लैक केमन तक को शिकस्त दे देते हैं और कई बार तो इन्हें ग्रीन एनकॉंडा पर भी हमला करते वे देखा गया है इसलिए आप अगर कभी भी एमेजॉन जंगल की सेर पर जाएं तो इनसे दूर ही रहें ब्लैक केमन ब्लैक केमन एमेजॉन फॉरेश्ट में पाये जाने वाले क्रोकोडाइल की सबसे खतरनाक प्रजाती है इनकी लंबाई करीब 16 फीट तक होती है और इनका वजन करीब 600 किलोगराम तक होता है ये मगरमच सुभाव से काफी गुसेल होते हैं और थोड़ा सा भी तंग करने पर हमला कर देते हैं फिर चाहे वो कितना भी खतरनाक जीव क्यों ना हो इनके अगर खान-पान की बात करें तो ये अपने सामने आने वाले हर एक जीव को खा जाते हैं फिर चाहे वो खतरनाक पिराना मचली हो या कोई छोटा मगरमच ब्लैक केमन पानी के अलावा जमीन पर भी शिकार करने की काबलियत रखते हैं पिरानाज Amazon में पाए जाने वाले पिरानाज अपने मजबूत जबडो और नुकीले दांतों के लिए जानी जाती हैं इनके छोटे साइज के हिसाब से इनका बाइट फोर्स काफी ज़्यादा होता है पिरानाज मचलियां अक्सर जुंड में रहती हैं और जब भी कोई इनसान या जीव इनके अलाके में गुस्ता है ये उसका प्मला कर देती हैं पिरानाज की इने विशिस्ताओं से इंस्पायर होकर हॉलिवुड में एक फिल्म भी बनी है यदि आपने वो नहीं देखी है तो उसे जरूर देखिएगा पॉईजन डार्ट फ्रॉग एमेजॉन के जंगलों में कई तरह के जहरीले मेंडक पाई जाते हैं ये देखने में जितने छोटे होते हैं उतने ही खतरनाक भी होते हैं इन मेंडको की सकिन पर काफी जहरीले तत्व मौझूद होते हैं जो इनको शिकारी जीवों से बचाते हैं यदि कोई शिकारी जीव इनको खा ले तो उसको पैरलिसिस, काडेक अरेस्ट और यहां तक की डेथ तक हो जाती है वैसे तो इनको छूना हम इनसानों के लिए उतना खतरनाक नहीं है लेकिन अगर आपके शरीर का कोई कट या घाव इनके संपर्क में आता है तो इसका जहर खून में मिलकर पूरे शरीर में फैल जाता है और इनसान की मौत हो जाती है कहा जाता है कि एमेजॉन में रहने वाले कुछ ट्राइब्स इसका जहर तीर पर लगाकर जंगली जानवरों का शिकार करते हैं हार्पी इगल हार्पी इगल दुनिया के सबसे बड़े और ताकतवर पक्षी है जिनके पंखों की चोड़ाई करीब 7 फीट तक होती है और इनका वजन करीब 9 किलोग्राम तक होता है ये दिखने में काफी भयानक लगते है इनको देखने पे ऐसा लगता है जैसे की कोई इनसान कॉस्ट्यूम पहन कर बैठा हो हार्पी इगल्स दुनिया के सबसे खतरनाक शिकारी माने जाते हैं इनके पंजों में इतनी ताकत होती है कि ये बड़े से बड़े जानवरों और बंदरों तक को उठाके ले जाते हैं हाला कि ये इगल्स काफी शाय होते हैं और इनसानों की भीड से दूर अपने घोसलों के पास ही रहना पसंद करते हैं आज की डेट में हार्पी इगल्स की प्रजाती विलुप्त होने की गगार पर है इसलिए इनको प्रोटेक्ट करने के लिए International Union for Conservation of Nature यानी IUCN काफी कठोर कदम उठा रहा है तो दोस्तों आपको इन में से कौन सा जीव सबसे अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें धन्यवाद